नमस्कार, मैं हूं अनामिका गिरी और आप देख रहे हैं मेरे साथ वार्ता एनी। कल का दिन त्रिपुरा के साथ साथ देश के लिए भी खास रहा। कल शाम चार बजे तक इक्यासी इक्यासी फीसदी मतदान हुआ त्रिपुरा में। डाटा शाम चार बजे तक का है, जबकि लगभग पचास हजार लोग उस वक्त भी कतार में खड़े थे। बावजूद इसके इस बार त्रिपुरा में रिकॉर्ड तोड़ मतदान हुआ है। बात 2018 के विधानसभा चुनाव की करें तो रात साढ़े नौ बजे तक मतदान जारी था। बावजूद इसके उन्यासी प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया था। ये बात 2018 की है। राज्य में हाल ही में बसे ब्रू शरणार्थियों ने पहली बार मतदान में हिस्सा लिया। सुबह सात बजे से मतदान शुरू हुआ। दिन चढ़ने के साथ साथ लोगों की संख्या बढ़ी। दिन में कुछ अप्रिय घटनाएं भी हुई जिससे चुनाव प्रभावित हुआ। उसके बावजूद भी लोगों का उत्साह कम नहीं हुआ। पुलिस की माने तो घटनाओं में मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के तीन कार्यकर्ता घायल हो गए। वहीं दूसरी ओर निर्वाचन आयोग को मतदाताओं को डराने धमकाने की कुछ शिकायतें भी मिली, जिन्हें आपस में सुलझा लिया गया। चुनाव आयोग ने बताया कि शांतिपूर्ण चुनाव कराने के लिए केंद्रीय बलों और राज्य सशस्त्र पुलिस की 400 से अधिक कंपनियां राज्य में तैनात थीं। बीजेपी त्रिपुरा की 60 सीटों में से सबसे अधिक 55 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। बहरहाल सरकार की कोशिशें रंग लाईं, चुनाव भी हुआ, शांतिपूर्ण भी रहा, मतदाता की संख्या में मतदाता की संख्या का रिकॉर्ड भी टूटा। अब इंतजार रहेगा 8 मार्च का। 8 मार्च को इस चुनाव के नतीजे घोषित किए जाएंगे। देखना दिलचस्प होगा कि आखिर जीत किसकी होगी। आगे की खबर देखने के लिए बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए वार्ता एनी। धन्यवाद।